हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्पेशल किचन नाइन में। तो आज मैं आपको बहुत ही ट्रेडिशनल और बहुत ही यूनिक रेसिपी लेकर आई हूँ। इस रेसिपी को झारखंड में धुत्तू रोटी, कहीं पे पत्ता रोटी और कहीं पे तूत रोटी कहते हैं। ये चावल और उड़द की दाल से बनती है दोस्तों, और इसके पत्ते का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, इसीलिए इसे पत्ते में बनाई जाती है और ये काफ़ी सॉफ्ट होती है और इसे चिकन के साथ, मटन के साथ या कोई ग्रेवी वाली सब्ज़ी के साथ पसंद किया जाता है। और ये झारखंड की बहुत ही ट्रेडिशनल रेसिपी है। झारखंड में इसे सखुआ के पत्ते में बनाया जाता है। सखुआ को हम सॉल भी कहते हैं दोस्तों। आपके तरफ़ इसे क्या कहते हैं ये हमें कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइए। ये बिल्कुल ऑयल फ्री रेसिपी है दोस्तों और ये काफ़ी सॉफ्ट होती है और पत्ते में बनने के कारण इसका स्वाद काफ़ी अच्छा आता है। तो चलिए शुरू करते हैं इसके बनाने की विधि। इसके लिए मैं मेज़रमेंट बता रही हूँ। अगर आप चार कटोरी चावल ले रहे हैं तो दो कटोरी आपको उड़द दाल लेनी है। ये देखिए, और इसे सात से आठ घंटे आपको अच्छी तरह से भिगोना है। भिगोने के बाद आप अच्छी तरह से इसे पीस ले। इसे थोड़े गाढ़े ही पीसना है, आपको ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है। चलिए अब इसे मैं बर्तन में निकाल लेती हूँ। इसे मैंने एक बर्तन में निकाल लिया है। ये देखिए, ये इसकी क्वांटिटी बिल्कुल ही इसी तरह रहना है। इडली से थोड़े गाढ़े रखने हैं इसके बेटर आपको। अब इसमें मिलाएँ आप स्वाद अनुसार नमक। जी हाँ, आपको कुछ नहीं मिलाना है, बस नमक मिलाना है और अच्छी तरह से इसे मिक्स करने हैं आपको। ये देखिए जैसे मैं कर रही हूँ। बेटर हमारे अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब देखिए ये है मेरे सखुआ के पत्ते। जी हाँ दोस्तों, ये मेरे सॉल के पत्ते हैं। ये देखिए मैंने मुलायम मुलायम तोड़ लिए हैं। अब आपको उल्टे साइड से इसे पकड़ने हैं और इसे देखिए ये कोन शेप में आपको बनाने हैं अच्छे तरह से और इसे आप टूथपिक से अच्छी तरह से फिक्स कर दें। ये उल्टे साइड में बनाने से दोस्तों ये इसके ना बनावट बहुत ही अच्छे आते हैं, अंदर के शेप जो बहुत ही अच्छे आते हैं। ये देखिए हमारे कौन शेप तैयार है। अब मुझे इसमें फीलिंग भरनी है। ये देखिए इसमें कुछ भी मैंने नहीं लगाया है, ऑयल वगैरह कुछ भी नहीं लगाना है आपको। और इसे अच्छी तरह से फिल कर दे। ये देखिए फिल हमारे भर चुके हैं अच्छी तरह से। देखिए मैं एक और आपको बता रही हूँ किस तरह करने हैं। ये देखिए उल्टे साइड से मैंने पकड़ा है और इसे बिल्कुल पान आकार में अच्छी तरह से कोन आकार में, जो आइसक्रीम हम लोग खाते हैं ना, उसी आकार में इसे अच्छी तरह से मोड़ लेने हैं। ये देखिए, और फिर से अब मैंने इसे टूथपिक से अच्छी तरह से फिक्स कर दिया है। अब मैं इसमें फिर से डाल रही हूँ। अगर आपके पास सखुआ के पत्ते नहीं हैं तो आप जो दोने होते हैं ना, पत्तल दोने, उसमें भी आप बना सकते हैं। पत्तल दोने मार्केट से लाए, आप उसमें तैयारी करें। ये देखिए अब सारे को इसी तरह आपको सेट करने हैं। ये देखिए मैंने स्टीमर में अच्छे तरह से इसे सेट कर रही हूँ। ये मेरे स्टीमर है दोस्तों। आपके पास अगर इडली स्टैंड है तो उसमें भी आप सेट कर सकते हैं। ये सारे मेरे सेट हो चुके हैं। ये देखिए अब इसे मैं कवर करके 20 से 25 मिनट अच्छी तरह से पका लूँगी। 20 से 25 मिनट हो चुके हैं मेरे दोस्तों। ये देखिए ये मेरे धुत्तू रोटी तैयार हो चुकी है। वाह, ये बहुत ही अच्छी तरह से पक चुके हैं। ये देखिए अब सभी को एक एक करके अच्छी तरह से प्लेट में निकाल ले।
जब भी ये रेसिपी बनाए तो पत्ते आपको फ्रेश लेने हैं, तभी उसकी अरोमा होती है, वो काफ़ी अच्छी आती है दोस्तों और इतनी अच्छी महक आती है कि मैं क्या बताऊँ, एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। तो हमारी dhutu roti तैयार हो चुकी है, पत्ता रोटी झारखंड की। तो कैसी लगी आज की हमारी ये रेसिपी दोस्तों, ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ।